श्राद्ध क्या है? पितरों के उद्देश्य से जो कर्म श्रद्धा से किया जाता है उसे श्राद्ध कहते हैं। अपने मृत मित्रगणों के उद्देश्य से श्रद्धा पूर्वक किए जाने वाले कर्म विशेष को श्राद्ध कहा जाता है। इसे ही पितृयज्ञ भी कहते हैं, जिसका वर्णन मनुस्मृति आदि शास्त्रों में दिया गया है। महर्षि पराशर के अनुसार देश काल तथा पत्र में हम व्याधि विधि पूर्व का जो कर्म तिल और कुछ तथा मंत्रों से युक्त होकर श्रद्धा पूर्वक किया जाए वही श्राद्ध है। महर्षि बृहस्पति तथा श्राद्ध तत्व में वर्णित महर्षि पुलिस के वचन अनुसार जिस क्रम विशेष में दुग्ध गणित और मधु से युक्त सुसंस्कृत उत्तम व्यंजनों को श्रद्धा पूर्वक वितरण के उद्देश्य से ब्राह्मण आदि को प्रदान किया जाए उसे श्राद्ध कहते हैं। इसी प्रकार ब्रह्म पुराण में भी श्राद्ध का लक्ष्य दिया गया है। देश काल और पात्र में विधि पूर्वक श्रद्धा से पितरों के उद्देश्य है जो ब्राह्मण को दिया जाए उसे श्राद्ध कहते हैं। श्राद्ध में करने की हानि शास्त्रों में श्राद्ध में करने से होने वाली जो हानि बताई है उसे जानकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अतः श्राद्ध तत्व से परिचय होना तथा उसके अनुष्ठान के लिए तत्पर रहना अत्यंत आवश्यक है। यह सर्वविदित है कि मृत व्यक्ति उस महायात्रा में अपना स्थूल शरीर भी नहीं ले जा सकता, तब वे अन्य जल कैसे ले जा सकता है। उससे मैं उसके सगे संबंधी श्राद्ध विधि से उसे जो देते हैं वही उसे प्राप्त होता है। शास्त्र के ने कहा कि मरणोपरांत पिंडदान की व्यवस्था की है। सर्वप्रथम शव यात्रा के अंतर्गत पिंड दिए जाते हैं, जिससे भूमि के अधिष्ठात्री देवताओं की प्रसन्नता तथा भूत पिशाच द्वारा होने वाली बाधाओं का निवारण आदि प्रयोजन सिद्ध होता है। कि के साथ ही दशगात्र में दिए जाने वाले देशों द्वारा जीव को अतिवाहनी सूक्ष्म शरीर प्राप्त होता है। यह मृत व्यक्ति की महायात्रा के प्रारंभ की बात है। अब आगे उसे रास्ते में भोजन आदि जल आदि की व्यवस्था करनी पड़ती है, जो उसे उत्तम षोडशी में दिए जाने वाले पिंडदान से प्राप्त होती है। यदि सगे संबंधी पुत्र पुत्र आदि ना हो तो भूख प्यास से उसे वहां बहुत दारुण दुख प्राप्त होता है। जो मनुष्य अपने मृत पितरों का श्राद्ध नहीं करते उसे अपने जीवन में अनेक कष्ट देखने पड़ते हैं। साधना करने वाले भी पग पग पर कष्ट का सामना करना पड़ता है। मृत प्राणी बाध्य होकर साधना करने वाले अपने सगे संबंधियों को खून चूसते हैं, साथ साथ वे उन्हें श्राप भी दे देते हैं। इस अभिशप्त परिवार को जीवन भर कष्ट झेलना पड़ता है। उस परिवार में पुत्र नहीं उत्पन्न होता, कोई निरोगी नहीं रहता, लंबी आयु नहीं होती, किसी तरह कल्याण नहीं प्राप्त होता और मरने के बाद नरक भी जाना पड़ता।